नमस्कार, स्वागत है आप सबका संभवामि युगे युगे की इस श्रृंखला की चौथी कड़ी में, जो श्रीहरि के दशावतार की एक काव्यात्मक प्रस्तुति है। मत्स्यावतार लेकर श्रीहरि ने आदि प्रजापति मनु की सहायता से सृष्टि के बीज को सुरक्षित कर लिया है और अब बारी है कच्छप अर्थात कूर्मावतार की, सृष्टि पर जीवन के उस अध्याय की जब जीव केवल जल में ही सीमित नहीं रहना चाहता था, अब वो जल के बाहर क्या है उसकी खोज करना चाहता था, स्वयं को थल पर भी उतारना चाहता था। कूर्मावतार। कश्यप ऋषि की संतानें थीं सुर और असुर प्रखर बलवान, क्षीर सिंधु मंथन करके सुधा प्राप्ति की मन में ठान। जा पहुंचे सब विष्णु लोक में, नतमस्तक हो खड़े रहे, लालसा बताकर विष्णुदेव को पूर्ण काम हित अड़े रहे। द्रवित हुए तब विष्णुदेव इस महत् कार्य को करने को, मंदरगिरी जड़ से उठा लिया उस महा उदधि के मथने को। यह देख महासागर का मन अतिशय आशंकाग्रस्त हुआ। प्रकटाधर पुरुष वेश में वह करबद्ध निवेदित त्रस्त हुआ। हे प्रभु, आप ही ब्रह्मदेव बन सृष्टि संरचना करते हैं, आप ही शिव का रूप धरे प्रलयंकर जब तब बनते हैं। यह मंदर गिरि है निराचल, हो पराधीन गति करता है। यदि इसे नहीं साधा जाए विध्वंसक रूप धर सकता है। प्रभु बल से यदि प्रक्षिप्त हुआ तोड़ेगा सप्त पाताल लोक, फिर भी गतिमान रहेगा यह, यह सोच हृदय में व्याप्त शोक। मंदरगिरि को धारण कर लें, ऐसी सामर्थ्य करें निर्मित, मंथन संभव होगा मेरा, अमृत कर पाएंगे अर्पित। अब सिंधुराज का नम्र निवेदन त्रैलोक्यनाथ ने स्वीकारा। अति विशाल कूर्म रूप धर मंदरगिरि पृष्ठ पर धारा। नाग वासुकी रज्जु बने लिपटे मंदर के चारों ओर, मुख भाग दैत्यों ने पकड़ा, देवों ने पकड़ा पुच्छ छोर। कर्षणरत हुए सब देव दनुज, श्रम स्वेद छलकता मस्तक पर। उदधि तरंगे वेगवान थी, गुंजित था हर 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 हर।
मंदर गिरि नर्तन करता था देव दनुज की तालों पर, उदधि उगलता गया रत्न देव दनुज मनुहारों पर। ऐरावत लक्ष्मी कल्प वृक्ष उच्चैः श्रवा कौस्तुभ मणि भी, संग कराल कूट भी निकला, भीषण दाहक हलाहल भी। देव असुर सब विकल हुए, शंकर की प्रबल पुकार उठी, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, दिश दिश में भर गुंजार उठी। सुनकर इस आर्त निवेदन को प्रकटे शंकर अवढर दानी, सब गरल पान कर कष्ट हरा, शिव की महिमा जग ने जानी। मंथन ने फिर से गति पकड़ी, सहसा अमृत घट निकल पड़ा। अधिकृत कर अमृत पान करें यह सोच दैत्य दल मचल पड़ा। घट ले बलात् सब दैत्य चले, हतबुद्धि देवगण देख रहे, कर बद्ध विष्णु का ध्यान किया, प्रकटे वे मोहिनी रूप धरे। दैत्यों ने देखा अति मोहक छुरिका लतासी बाला को, पल भर को तन मन सुधि भूले, देख नयन की हाला को। विस्मृत सा हुआ अमृत घट भी, तनवंगी पहुँची लहराती, अमृत दैत्यों से अपहृत कर चल पड़ी इठलाती बल खाती। अमृत घट ले आगे बढ़कर बोली, मैं वितरण करती हूँ, सब पंक्तिबद्ध होकर बैठो, अमरत्व सभी में भरती हूँ। थे मंत्र मुग्ध सब देव दनुज, बैठे सब पंक्तिबद्ध होकर, भुवन मोहिनी मुस्काती, पीयूष कलश कट पर धर कर। थिरक थिरक आगे बढ़कर देवों को अंजलि भर डाला। असुरों तक पहुँचे पहले ही अमृत घट रीता कर डाला। यह देख दैत्य गुरु शुक्र उठे, अति क्षुब्ध क्रोध से भरे हुए अमृत देवों ने पी डाला। दैत्यों तुम फिर से चले गए। यह सुन सब असुर हुंकार उठे, भीषण देवासुर युद्ध हुआ। सब अस्त्र शस्त्र झंकार उठे, असुरों का तन मन क्षुब्ध हुआ। अमरत्व प्राप्त देवों ने बढ़ दैत्यों का भीषण संहार किया। जो शेष रहे उठकर भागे, देवों ने जय जयकार किया। देवों ने जय जयकार किया।
तो ये थी कूर्मावतार की कथा। किस प्रकार एक विशाल कच्छप बनकर श्रीहरि ने मंदराचल को अपनी पीठ पर धारण कर मंथन को निर्बाध सफल किया। विष्णु को प्राप्त हुई लक्ष्मी, श्रीहीन जो थे देव श्रीयुत हो गए, लेकिन महादेव ने पीकर हलाहल बचा लिया सृष्टि को आने वाले संकट से। अब अगली बार देखते हैं क्या करते हैं प्रभु चमत्कार, क्योंकि आने वाला है उनका वराह अवतार। सुनते रहिए, बने रहिए इस यात्रा में मेरे साथ अंत तक। जय श्री हरि, जय भारत।